Hello and welcome top defence news की एक फ्रेश एपिसोड में आप सबको तहे दिल से स्वागत है। फ्रेंड्स, आज के इस टॉपिक में हम बात करेंगे चीन और पाकिस्तान की कांप जाएगी रूह, भारत बनाने जा रहा है तीन लेयर वाली घातक मिसाइल। जानिए इसका खासियत क्या है, कैसे काम करेगा और आने वाला दिन के लिए पाकिस्तान चीन के लिए कितना कारगर हो सकता है। तो फ्रेंड्स देखिए, आज हम बात करेंगे भारत अब 400 किलोमीटर रेंज की स्वदेशी long range surface to air to missile बनाने जा रहा है। यह मिसाइल जमीन से हवा से दुश्मन को लक्ष्य को भेदने के सक्षम है। यह मिसाइल तीन लेयर की होगी, तो ये कहीं ना कहीं अपने आप में बहुत बड़ी बात है। भारत डेली बेसिस में अपने आप को तैयार कर रहा है और आने वाला दिन के लिए अपने आप को मजबूत और स्ट्रांग बना रहा है। उसी हिसाब से स्वदेशी ज्ञान कौशल भरा मेक इन India और मेड इन India प्रोजेक्ट के तहत भारत कहीं ना कहीं आगे बढ़ रहा है। तो आज हम बात करेंगे डिफेंस न्यूज के तहत भारत लगातार अपनी सरदर्दी का रक्षा करने के लिए हथियार को जखीरे बढ़ा रहा है। चीन और पाकिस्तान से संभवित क्षेत्र की यदि हम बात करेंगे, संभावित खतरे को देखते हुए भारत अपना ताकत में इजाफा करते हुए खतरनाक हथियार को अपने बेड़े में शामिल कर रहा है। यदि मैं बात करूं, इसी कड़ी में भारत एक ऐसी घातक मिसाइल बनाने जा रहा है जिसे चीन और पाकिस्तान की रूह कांप जाएगी। यह मिसाइल चीन के और पाकिस्तान के लिए आने वाला दिन के लिए काफ़ी हद तक खतरनाक हो सकता है। इस चीज़ को देखकर चाइना और अमेरिका की चिंता काफ़ी हद तक बढ़ गया है। यह मिसाइल तीन लेयर वाली होगी। यदि मैं बात करूं, सतह से हवा में मार करने में ये लेयर, ये मिसाइल सक्षम है। रक्षा मंत्रालय को मिला प्रस्ताव, बीस हजार करोड़ के हुआ पूरा प्रोजेक्ट। भारत अब 400 किलोमीटर रेंज की स्वदेशी long range surface to air missile L L R S A M बनाने जा रहा है। यह मिसाइल जमीन से हवा में दुश्मन की लक्ष्य को भेद में सक्षम है। यह मिसाइल तीन लेयर की होगी। यह दुश्मन की हवाई जहाज, फाइटर जेट, रॉकेट, हेलिकॉप्टर या मिसाइल को 400 किलोमीटर रेंज पर मार गिराने में सक्षम है। रक्षा मंत्रालय के पास तीन लेयर वाली लंबी दूरी की सतह से हवा में मार करने वाले यह मिसाइल बनाने के प्रस्ताव मिला है। जल्द ही इसका टेस्टिंग हो जाएगा। उसी हिसाब से यदि मैं बात करूं, क्लियरेंस भी मिल जाएगा। यह पूरा प्रोजेक्ट बीस हज़ार करोड़ रुपया का है। यह प्रोजेक्ट के सफल होने के बाद भारत उन देशों में शामिल हो जाएगा जिनके पास खुद की हवाई सुरक्षा प्रणाली है, जिसे रूस का s-400 system में अपडेट किया जाएगा। यहाँ पर डिफेंस डिकोड ने अपने ट्वीट में भी अपडेट किया है। इंडिया की तरफ से जो भी अपडेट हो रहा है, India is indigenously developing a three layer long range S M defence system that would be able to strike down enemy aircraft and missile at around 400 kilometre range. तो ये अपने आप में बहुत ही बड़ी बात है। 400 किलोमीटर की होगी भारत का ये क्षमता। देखिए फ्रेंड्स, जिस मिसाइल को भारत बनाने जा रहा है वह तीन लेयर्स का होगा। इसमें पहले भारत इजराइल के साथ मिलकर मीडियम रेंज का एस ए एम मिसाइल बना चुका है। इसका भारत का क्षमता यदि मैं बात करूँ काफ़ी हद तक बढ़ चुका है। और अभी जो न्यू अपडेट आ रहा है इसका मारक क्षमता 70 किलोमीटर है, यानी दुश्मन को फाइटर जेट हवा में इतने दूर से ही ये तहस नहस कर सकता है। यदि मैं बात करूं आमतौर पर इसे मार गिरा भी सकता है, इसके ऊपर ये क्षमता रखता है। यदि मैं बात करूं इस क्षमता में भारत के पास पहले ही मौजूद है, अब इसे बढ़ाकर 400 किलोमीटर किया जाता है। यदि मैं बात करूं इस सिस्टम को तीन सब ड्रोन भारत के पास है, जो कि China और Pakistan सीमाओं पर तैनात किया जाएगा। दो और स्क्वाड्रन्स भारत आएगा, लेकिन मैं यदि मैं बात करूँ फिलहाल उनके तारीख तय नहीं हुआ है, तो इसको दो से तीन स्क्वाड्रन में अपडेट किया जाएगा। अभी दो स्क्वाड्रन आएगा, उसका डेट अपडेट नहीं हुआ है। डीआरडीओ ने विकसित की है हवाई सुरक्षा missile. भारत में डीआरडीओ यानी कि डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन ने जमीन से छोड़े जाने वाले और युद्धपोत ने, यदि हम बात करेंगे युद्धपोत से छोड़े जाने वाले हवाई सुरक्षा missile को विकसित किया है। रूस से मिला s-400 missile भी 400 किलोमीटर रेंज तक हवाई हमले को रोक सकता है, लेकिन अब भारत ऐसे ही missile बनाने जा रहा है जो कि चीन के पास रूस के s-400 की तरह ही उनका अपना एयर डिफेंस सिस्टम है, लेकिन वह रूस के s-400 एयरकर डिफेंस सिस्टम को काम और क्षमतावान कर सकता है। भारत में बनाने वाले air defence system L R S A M project का नेतृत्व भारतीय वायुसेना कर रहा है, यानी कि इंडियन एयरफोर्स इसका नेतृत्व दिया है और आगे जाकर इसको क्षमताशील बनाने का अपडेट और शपथ भी ले चुका है। तो फ्रेंड्स, आज का ये टॉपिक कैसा लगा जरूर कमेंट बॉक्स में मेंशन कीजिएगा। तब तक के लिए friends, keep watching top defence news.